अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Tomato Chicken Chicken की तो बहुत सी डिशेस बनाई होंगी आपने, एक बार आप टोमेटो चिकन भी बनाकर देखिए। एक थोड़ी सी मुख्तलिफ डिश है, ग्रेवी का टेस्ट डिफरेंट होगा लेकिन लाजवाब बनकर तैयार होगी, बहुत अच्छी बनती है। तो चलिए देख लेते हैं इसको हम किस तरह से बनाएंगे। टोमेटो चिकन बनाने के लिए एक किलोग्राम चिकन लेंगे, इसमें एक टीस्पून नमक डालेंगे, एक टीस्पून डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून काले मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून भर के डालेंगे kasuri methi और एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट और एक टेबलस्पून अदरक का पेस्ट डालेंगे और वन थर्ड कप के करीब डाल देंगे इसमें दही। तीन से चार टेबलस्पून दही डालकर अच्छी तरह से इसको मिला देंगे और आधे घंटे के लिए इसको मैरिनेशन के लिए छोड़ देंगे। चाहे तो काउंटर पर छोड़ दें या फिर फ्रिज के अंदर रख दें। अब क्योंकि हम टोमेटो चिकन बना रहे हैं तो टमाटर की क्वांटिटी ज़्यादा जाएगी, तो ये पाँच टमाटर हैं, अराउंड साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम टमाटर इसमें जाएंगे। और साथ में ये है कश्मीरी लाल मिर्च जो कि मैंने तीन से चार ली हुई हैं। इससे जो कलर है टमाटरों का, जब हम इसको पीसेंगे तो बहुत अच्छा आता है। लेकिन बाय the way आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं या फिर आप red orange food colour का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने मिक्सी के जार में टमाटरों को काट कर डाल दिया, साथ में इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल देंगे और इसको स्मूथली ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम हमारा स्मूथ पेस्ट तैयार हो गया है। टमाटरों को मैंने बग़ैर पानी डाले पीसा था क्योंकि टमाटर अपना काफ़ी पानी छोड़ देते हैं। और इस तरह से ये कश्मीरी लाल मिर्च और टमाटर का एक पेस्ट रेडी है। अभी रख देते हैं इसको एक साइड में। इधर हमें ग्रेवी के लिए एक मसाला तैयार कर लेना है। एक बोल में एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टेबलस्पून अदरक का पेस्ट डालेंगे, एक टीस्पून नमक डालेंगे, एक टीस्पून भर के लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और दो टीस्पून डालेंगे धनिया का पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाले का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून डालेंगे सॉरी आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून भर के डालेंगे kasuri methi और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें पानी। और इस तरह से ये हमारा एक मसाला तैयार है ग्रेवी के लिए। पहले से मैंने बनाकर एक बोल में रख लिया है जिससे कि पकाते टाइम आसानी रहेगी। आप चाहें तो जिस टाइम पका रहे हो उसी टाइम पैन में ये सारे मसाले डाल सकते हैं। और अब हमें चाहिए हैं प्याज, तो ये तीन मीडियम साइज़ की प्याज हैं। इन प्याज़ों को हमें फ़ाइन चॉप कर लेना है, जिस तरह से ऑमलेट की प्याज काटते हैं उस तरह से, या फिर आप इसको मिक्सी में डालकर पीस भी सकते हैं। आप चाहें तो इन प्याज़ों का एक पेस्ट तैयार कर सकते हैं, बग़ैर पानी डाले पीस लीजिएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने फ़ाइन चॉप कर लिया है प्याज़ों को। अब हम एक पैन लेंगे और इसमें वन बाय फोर कप के करीब तेल को गर्म कर लेंगे और अब इसमें डालेंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन और हाई फ्लेम पर इसको पकाएंगे। तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाने के बाद हम इसको ढक कर पकाएंगे। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हमने इसमें दही ऐड किया है और चिकन भी अपना पानी छोड़ता है। तो ऐसे ही इसको ढक देंगे और लो फ्लेम पर बारह से पंद्रह मिनट पका लेंगे। जब तक हमारा चिकन एटी परसेंट तक कुक नहीं हो जाता है हम इसको तब तक पका लेते हैं। जब तक चिकन पक रहा है यहाँ पर हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। आधा कप तेल गरम कर लेंगे एक पैन में, एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, चार पाँच लौंग, आधा टीस्पून काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, एक फूल जावित्री का और चार से पाँच छोटी इलायची इसमें डाल देंगे।
और इनको हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। साथ में दो से तीन तेज़ पत्ते भी डाल देंगे। और जब ये गरम मसाले हल्के से क्रैकल हो जाएंगे, हमने जो फाइन चॉप करके प्याज रखी हुई है वो हम इसमें डाल देंगे और प्याज को हमें हल्का गुलाबी हो जाने तक फ्राई कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी प्याज हल्की गुलाबी होने लगी है। जब इस तरह का कलर आ जाएगा हम इसमें डाल देंगे टमाटर और लाल मिर्च का पेस्ट और इसी के साथ हमने जो बोल में ग्रेवी के लिए मसाले तैयार किए थे वो भी इसमें डाल देंगे। और अब इसको भून लेते हैं। इसको जब तक भून लेंगे इसमें जो अदरक लहसुन वगैरह है या फिर जो भी हमने इसमें मसाले यूज़ कर रहे हैं उनकी जो स्मेल होती है वो जब तक ख़त्म नहीं हो जाती है तब तक हम इसको भून लेंगे। हाई फ्लेम पर सात से आठ मिनट के लिए भून लेते हैं। जब मसाले अच्छी तरह से भुन जाएंगे तो इस मसाले के अंदर या तो आप चिकन ट्रांसफ़र कर दीजिएगा या फिर चिकन के अंदर ये मसाले ट्रांसफ़र कर दीजिएगा, लेकिन जो चिकन है उसका पानी ड्राई कर लीजिएगा, अच्छी तरह से इसको भून लीजिएगा। तो गैस की फ्लेम को हाई करके इसके अंदर ये जो एक्स्ट्रा पानी आपको दिखाई दे रहा है ना, इसको थोड़ा सा ड्राई कर लीजिएगा, जिससे कि चिकन के अंदर भी किसी तरह की कोई स्मेल नहीं रहेगी। चिकन को अच्छी तरह से मैंने फ्राई कर लिया है। अब हमारा जो तैयार किया हुआ मसाला है वो हमें इस चिकन में डाल देना है और इसको अच्छी तरह से मिला देना है चिकन के अंदर। और अब इसमें थोड़ी सी ग्रेवी बना लेंगे। तो पैन के अंदर मैंने आधा कप पानी डाल दिया था, उसी पैन को मैंने खंगाल लिया क्योंकि उसमें काफ़ी मसाला लगा हुआ था। आधा कप पानी डालकर हमें अब इसको पकने के लिए रख देना है। तो अच्छी तरह से इसको मिलाएंगे और इसको ढक देंगे और ढककर आठ से दस मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पर पका लेंगे, क्योंकि पहले से चिकन पका हुआ है तो आठ से दस मिनट में ये अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। तो लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट हो गए इसको पकते हुए और अब हम इसको चेक कर लेते हैं। हमारा बहुत ही ज़बरदस्त टोमेटो चिकन बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। इस पॉइंट पर आप चाहें तो इसमें तीन से चार टेबल स्पून फ्रेश क्रीम डाल सकते हैं, लेकिन आज मैं जो ये टोमेटो चिकन बना रही हूँ उसमें मैं किसी तरह की क्रीम यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि इसके बगैर भी ये बहुत अच्छा बनता है। लेकिन अगर आपको लगता है थोड़ा सा स्पाइसी है, थोड़ा सा आप माइल्ड फ्लेवर यूज़ करना चाहते हैं तो फिर आप इसमें तीन से चार टेबल स्पून फ्रेश क्रीम डाल लीजिएगा, उससे भी टेस्ट बढ़ जाता है, अच्छा ही लगता है। अब मैंने इसमें हरा धनिया डाल दिया है और हरी मिर्च डाल दी है, जिसको कि मैंने बीच से स्लिट कर लिया है। बड़ा अच्छा फ्लेवर निकल कर आता है जब हम स्लिट करके हरी मिर्च यूज़ करते हैं। और इस तरह से बेहतरीन हमारा टोमेटो चिकन रेडी है। चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। और इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त हमारा टोमेटो चिकन बनकर तैयार हुआ है, जो कि बहुत टेस्टी बनता है। रोटी, नान, कुलचे, पराठे या फिर चावलों से सर्व करिए, सबके साथ बहुत अच्छा लगता है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।